बिहार के फारबिसगंज में एक दिन में दो अलग अलग घटनाओं में हुई दो हत्याओं ने सुशासन के ऊपर सवाल खड़ा कर दिया है कि आखिर पुलिस सोई क्यों है। सोमवार को फारबिसगंज में जहाँ बैंक के एटीएम में कैश डालने समय लूट की बड़ी घटना को अंजाम देते हुए अपराधियों ने गार्ड को गोली मारकर हत्या के साथ ही 45 लाख लूट लिए, वहीं शहर के रजिस्ट्री ऑफिस में जमीन की रजिस्ट्री कराने आए एक बुजुर्ग की हत्या कर दी। इन दोनों घटनाओं से फारबिसगंज दहल गया। दरअसल सोमवार को अपनी बहन के साथ जमीन रजिस्ट्री कराने फारबिसगंज रजिस्ट्री ऑफिस आए जोगबनी के एक 55 वर्षीय अधेड़ की गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना सोमवार शाम की। मृतक राम नारायण शाह जोगबनी वार्ड संख्या 17 महेश्वरी मोहल्ला निवासी उदय चंद शाह का बेटा था। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार काले रंग की बाइक पर सवार एक अपराधी ने घटना को अंजाम देकर फरार हो गया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि राम नारायण की बहन राधा देवी अपनी जमीन खरीदार लक्ष्मी देवी पति कमरू साहनी जोगबनी को रजिस्ट्री करने आई हुई थी, क्योंकि क्रय विक्रय की सारी जिम्मेदारी राधा देवी के भाई राम नारायण के जिम्मे था, इसलिए वो भी उनके साथ आए थे। तीन खट्टा जमीन की रजिस्ट्री भी हो चुकी थी, पर इसी बीच जैसे ही रजिस्ट्री ऑफिस से राम नारायण शाह बाथरूम जाने के लिए बगल के सुल्तान पोखर के पास गए, उसी समय काले रंग के पल्सर पर आए एक अपराधी ने उनके कनपट्टी में सटाकर गोली मार दी। बताया जाता है कि जमीन को लेकर राम नारायण का अपने नज़दीकी रिश्तेदार से लड़ाई होती रहती थी। रिश्तेदार नहीं चाहता था कि इस जमीन की रजिस्ट्री हो। घटना की खबर सुनते ही हजारों की संख्या में लोग घटनास्थल पर पहुंच गए। घटना की सूचना पर फारबिसगंज एसडीओ सुरेंद्र कुमार अलबेला, विधायक विद्यासागर केसरी, डीएसपी श्रीकांत सिंह, थाना अध्यक्ष एनके यादवेंदु, दरोगा विजेंद्र कुमार सिंह, शंभू सिंह पहुंच गए। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुट गई। बताया जाता है कि मामला जमीन से संबंधित लग रहा है। सगे संबंधी की लड़ाई के कारण ही हत्या करने की बात भी सामने आ रही है, पर सच्चाई क्या है पुलिस इसकी जांच में जुट गई है। खास बात यह है कि 24 घंटा पूर्व शहर के चावल व्यवसायी अमन गुप्ता की हत्या को लेकर विरोध और प्रदर्शन का दौर अभी समाप्त भी नहीं हुआ था कि निबंधन कार्यालय के बगल में जोगबनी निवासी की जिस तरह से गोली मारकर हत्या कर दी गई, इससे पूरे शहर में सनसनी फैल गई है।
विवाद नहीं था सर।
एकाएक हो गया।
आ, ए, इनका जो है दियादी वगैरह कुछ मैटर हो अभी मैंने कॉल किया है। इनका विवाद जो है इनके लड़के से मतलब दोनों बाप बेटे में नहीं बनता था।
नहीं कहीं और विवाद चल रहा था।
तो अभी मैंने कॉल किया जस्ट उनको कि जब गोली मार के गया तो हम पता कि कौन गाड़ी था तो पल्सर था। तो पल्सर तो उनके पास भी है वो लड़का के पास। हम जस्ट उनको फ़ोन किए घर पे कि जो देखो उसका रूम लॉक है कि खुला है।
ए, नाकाबंदी करवाइए सब जगह देखिए कहीं।
हम उसको लॉक पूछे कि देखो उसका रूम लॉक है कि खुला है तो रूम उनका लॉक है सर।
बड़ा बाबू को तो बोल दिए हैं बड़ा बाबू डीएसपी सबको।
सर उन, उनका रूम भी लॉक है।
सफना जोगबनी फुलकाहा सब लोग लगा हुआ।
है?
खुलासा के लिए इशिका के साथ अररिया से विपुल विश्वास की रिपोर्ट।
Audio Jungle.